हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों आज हम सभी हल करेंगे हमारे विषय गणित सप्ताह 26 कक्षा तीन की वर्कशीट। आज का उपविषय है बच्चों कैसे कैसे बांटें। तो बच्चों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो बच्चों देखिए, यहाँ हमें पहला प्रश्न दिया गया है, उदाहरण को देखते हुए निम्नलिखित निम्नलिखित प्रश्नों को हल करें। अब देखिए बच्चों, उदाहरण हमें दिया गया है कि छः को हमने दो से भाग दिया तो क्या आया? तीन। इसी तरह बच्चों हम पाँच का, पाँच को किससे भाग देंगे कि दो आए दस को। इसी तरह बच्चों बीस को हम किससे भाग देंगे कि पाँच आए, तो बच्चों बीस को हम चार से भाग देंगे तो हमारा पाँच आएगा। देखिए बच्चों, किस संख्या को हम पाँच से भाग दें कि चार आए, तो बच्चों बीस को अगर हम पाँच से भाग देते हैं, ठीक है, बीस को अगर हम पाँच से भाग देते हैं तो हमारा चार आएगा। इसी तरह बारह को किससे भाग दे कि दो आए, तो बच्चों बारह को हम किससे भाग देंगे? छः से। चौदह को सात से भाग दिया तो सात आया। किस संख्या को तीन से भाग देंगे कि पाँच आए, तो बच्चों पंद्रह को अगर हम तीन से भाग देंगे तो पा, पाँच आएगा। सोलह को किससे भाग दे कि दो आए, तो बच्चों सोलह को आठ से भाग देंगे। ठीक है, अगला है बच्चों, किस संख्या को नौ से भाग दे कि तो दो आएगा, तो बच्चों अट्ठारह को, नौ को तीन से भाग दिया तो तीन, बारह को छः से भाग दिया दो, आठ को किससे भाग देंगे कि बच्चों दो आए, आठ का चार से भाग जाएगा तो दो आएगा। इसी तरह बच्चों अगला प्रश्न देखिए, हमारे पास कुल बारह पेंसिलें हैं, यदि अब उन्हें चार बच्चों में बराबर बांटे तो प्रत्येक बच्चे को कुल कितनी पेंसिलें मिलेंगी। तो देखिए बच्चों, अगर हम एक बच्चे को चार पेंसिल कितनी पेंसिल बांटेंगे, बारह पेंसिलें हैं, कुल बारह पेंसिलें होंगी, बारह पेंसिलें को हमें चार बच्चों में बांटना है। तो बच्चों बारह का हम चार से भाग देंगे तो कितना आएगा, तीन। इसका मतलब प्रत्येक बच्चे को तीन पेंसिल मिलेगी। तो हम यहाँ लिखेंगे प्रत्येक बच्चे को तीन पेंसिलें मिलेगी। ठीक है, अगला प्रश्न है बच्चों, एक टिड्डी एक बार में एक कदम कूदती है, एक मेंढक एक बार में दो कदम कूदता है, एक बिल्ली एक बार में तीन कदम कूदती है, एक बंदर एक बार में पाँच कदम कूदता है, एक कंगारू एक बार में पंद्रह कदम कूदता है। अब निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो देखिए बच्चों, कितनी कूद लगाकर मेंढक तीस पर पहुंचेगा? तो बच्चों देखिए, मेंढक एक बार में दो कदम कूदता है तो तीस पे वो कितनी बार में पूजे पहुंचेगा? पंद्रह कदम में। अगला बच्चों, कितनी दे कितनी कूद लगाकर टिड्डी इक्कीस पर पहुंचेगी? तो कितनी कूद लगाकर टिड्डी इक्कीस पे पहुंचेगी? इक्कीस कदम पे, क्योंकि वो एक बार में एक ही कदम कूदती है। बंदर दो कूद लगाकर किस संख्या पर पहुंचेगा? तो बच्चों एक बार में पाँच, तो दो बार में दस पे पहुंचेगा। क्या बिल्ली के कभी भी अट्ठाईस की संख्या पर पहुंचेगी? तो बच्चों एक बार में वो तीन कदम कूदती है तो अट्ठाईस पर कभी पहुंचेगी वो? नहीं। कितनी कूद लगाकर कंगारू तीस पर पहुंचेगा? तो बच्चों दो कदम, एक बार में पंद्रह कूदता है तो दो बार में वो तीस कूदेगा। इनमें से कौन-कौन बीस की संख्या पर पहुंचेगा? तो बच्चों बीस की संख्या पर कौन-कौन पहुंच सकता है? टिड्डी, मेंढक और बंदर। अगला है बच्चों, बंदर की कितनी छलांगे कंगारू की दो छलांगों के बराबर होगी? तो बच्चों बंदर की कितनी छलांगे? छह छलांगे कंगारू की दो छलांगों के बराबर होगी। अगला है बच्चों, सबसे छोटी कौन सी संख्या है जिस पर मेंढक और बिल्ली मिलेंगे? तो बच्चों मेंढक और बिल्ली दोनों किस पे मिलेंगे? छः पे। अगला है बच्चों, जीवन कौशल छूट। छूट का सीधा सा मतलब है किसी भी वस्तु को मूल कीमत से कम कीमत पर बेचना। तो देखिए बच्चों, जैसे कोई वस्तु हमारी सौ रुपये की है और उसने अगर हमें अस्सी रुपये में उसे दिया तो उसने हमें बीस रुपये की छूट दी, ठीक है। तो बच्चों इस इसका मतलब क्या हुआ कि उसने हमें वो चीज़ छूट पे दी। एक दुकानदार अपनी सभी वस्तुओं को आधी कीमत पर बेचता है। दी गई तालिका में उसकी दुकान के रियायती मूल्य की गणना करें। आपके लिए एक किया गया है। अब देखिए बच्चों, यहाँ हमें वस्तु दी गई है, कीमत दी गई है रुपए में, रियायती मूल्य आपको रुपए में बताना है। जैसे कमीज आठ सौ रुपये का है, रियायती मूल्य चार सौ रुपये में हमने ली। बैग पाँच सौ का है, आधी दाम में उसने बेचा ढाई सौ रुपये। क्रिकेट बल्ला बार ग्यारह सौ का है, इसे हमने आदि मूल्य पाँच सौ पचास में ख़रीदा। टीवी सोलह हज़ार का है, आधा मूल्य आठ हज़ार। फुटबॉल चार हज़ार की है, आधा मूल्य दो हज़ार। अगला प्रश्न है बच्चों, अपने माता पिता से पूछिए कि क्या उन्होंने सेल से कभी कोई वस्तु खरीदी है? उनसे वस्तु का वास्तविक और रियायती मूल्य जानकर नीचे दी गई तालिका में भरें। तो आप सभी देखिए बच्चों, अपने जो भी माता पिता हैं उनसे पूछेंगे और यहाँ पे वस्तु का नाम लिखेंगे, वास्तविक मूल्य और उनका रियायती मूल्य लिखेंगे। जैसे उन्होंने जैकेट लिया जिसका वास्तविक मूल्य था बारह सौ रुपये, रियायती मूल्य हज़ार रुपये। जूते उन्होंने कितने में लिए बच्चों? वास्तविक मूल्य उसके थे पाँच सौ रुपये, रियायती मूल्य तीन सौ रुपये। इसी तरह बच्चों टीवी वास्तविक मूल्य था बच्चों पंद्रह हज़ार, रियायती मूल्य बारह हज़ार पाँच सौ। साड़ी बच्चों, साड़ी की वास्तविक मूल्य क्या होगी? दो हज़ार और इसकी रियायती मूल्य कितनी होगी? हज़ार रुपये। पैंट, पैंट का वास्तविक मूल्य पाँच सौ रुपये और उसका रियायती मूल्य तीन सौ रुपये। इस तरह से आप सभी यहाँ पे लिखेंगे। अगला है बच्चों संस्कारशाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है ज़ोर कितना बाजुए कातिल में है। राम प्रसाद बिस्मिल ने ये कहावत कही थी। खाना पीना अंकुरित दालों से बने खाद्य पदार्थ आहार में शामिल करें और उनका सेवन करें। गतिविधि स्वतंत्रता सेनानियों के नारों को उनके नाम सहित बोलकर अपने अध्यापक को वॉइस मैसेज भेजें। तो बच्चों, जो भी हमारे स्वतंत्रता सेनानी हैं, आप सभी उनके जो नारे हैं वो आप उनके नाम के साथ बोलेंगे और एक वॉइस मैसेज रिकॉर्ड करके आप सभी अपने अध्यापक को भेजेंगे। खेल परिवार के शतरंज के साथ शतरंज का खेल खेलना है। दैनिक दिनचर्या निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें। प्रतिदिन स्नान करें। खूब पानी पिए और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार बार धोएं। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। तो इस तरह से आप सभी अपनी वर्कशीट को हल करेंगे। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों, अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगा है तो सभी लाइक बटन दबा करके वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करके बताएं कि आप सभी को वीडियो कैसा लगा। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।